Hello everyone, SKDESIGNER में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको रेडीमेड petticoat का cutting और stitching बताएंगे। आप पूरे वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप सीख जाएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम 2 मीटर का कपड़ा ले लिए। कपड़े को इस तरह से फैला लेना है और फैला के अच्छी तरीके से सेट कर लेना है और यहाँ पर सेट करके डबल फोल्ड में रख लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ से हम कमर बेल्ट के लिए 6 इंच पे निशान लगा लेंगे। अगर इसे डबल फोल्ड में करके लगाएंगे तो 3 इंच पे आप लगा सकते हैं। तो देख लीजिए इस तरीके से निशान को मिला लेना है एक बराबर। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। अब जहां से निशान लगाए हैं वहां से हमें cutting कर देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर cutting हो चुका है। इसे हम आपको खोल के दिखाते हैं। ये देख लीजिए इस तरीके से। इसे हम डबल फोल्ड करके आपको नाप के बताते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए लंबाई है 6 इंच, चौड़ाई है 17 इंच। एक कंप्लीट कमर बेल्ट तैयार हो चुका है। इसे हम बगल में रख देते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए हम कपड़े को डबल फोल्ड में रख लिए हैं और यहाँ से हमें 3 इंच पे निशान लगा लेना है ये डोरी के लिए। अभी इस निशान को इस तरह से मिला लेना है एक बराबर से। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। अब जहां से निशान लगाए वहां से हमें cutting कर देना है। तो यहाँ पर cutting हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पर हमें 1.5 इंच पे एक निशान लगा लेना है बीच में और यहाँ से हमें cutting कर देना है। इसे ज्वाइंट करके हम डोरी बना लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए cutting हो चुका है। इसे हम बगल में रख लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए हम आपको ज्वाइंट भी बता देते हैं, इस तरीके से ज्वाइंट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए हम कपड़े को ले लिए और डबल फोल्ड में रख लिए हैं। अब यहाँ से हमें 4 इंच पे निशान लगा लेना है एक। अब हम जहां से निशान लगाए हैं वहां से हमें cutting कर देना है इस तरीके से। अब इसे इस तरीके से हमें फाड़ देना है आराम आराम से। तो यहाँ पर देख लीजिए फट चुका है। अब इसे हमें बगल में रख लेना है। तो यहाँ पर हम कपड़ा ले लिए हैं। कपड़े को डबल फोल्ड में पहले लिए हैं, उसके बाद एक और फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए टोटल 4 फोल्ड हो चुका है। हम आपको खोल के दिखा देते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर 5.5 इंच पे इस तरफ से निशान लगा लेना है और उस तरफ से हमें 5.5 इंच पे निशान लगा लेना है। अब इस निशान को इस निशान से मिला लेना है। अब यहाँ पर चौक लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब निशान को हम गाढ़ा कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। जहां से निशान लगाए हैं वहां से हमें cutting कर देना है।
तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। अब एक कली को हम बगल में रख लिए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए दोनों कली एक में ज्वाइंट है, इसे हम कटिंग करके अलग कर लेंगे। अलग हो चुका है, इसे हम आपको खोल के दिखा देते हैं। इसमें देख लीजिए 4 कली है, तो इसे हम बगल में रख लेते हैं। अब जो बगल में कली लिए हैं उसे यहाँ पर हम फैला लिए हैं और इसमें भी कली ज्वाइंट है, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ से अलग कर लेंगे और इसमें 2 कली निकला है, तो 4 2 6 कली हो चुका है फ्रेंड्स। और यहाँ पर देख लीजिए हम कमर बेल्ट ले लिए हैं और यहाँ पर हम डोरी ले लिए। तो फ्रेंड्स कंप्लीट कटिंग हो चुका है। अब हम आपको stitching बताते हैं। तो यहाँ पर पहले हम बड़ी वाली कली को इस तरह से ले लिए हैं। अब इसके ऊपर हमें छोटी वाली कली को रख लेना है और अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है, ये पहली कली ज्वाइंट हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ से पहले नीचे की तरफ से एक कली रख लेना है छोटी वाली, उसके ऊपर बड़ी वाली कली को रखकर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। एक ऊपर की तरफ से कली ज्वाइंट होगा फ्रेंड्स, एक नीचे की तरफ से। तो देख लीजिए इस तरीके से हम ऊपर की तरफ से पहले कली ज्वाइंट कर लिए हैं, अब हम नीचे की तरफ से कली ज्वाइंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए ज्वाइंट हो चुका है। इसमें 3 कली, एक बड़ी वाली, 2 छोटी वाली, इस तरीके से। अब छोटी वाली कली के ऊपर एक छोटी वाली कली को रखकर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है चौथी कली को, चौथी कली पर। तो यहाँ पर देख लीजिए चौथी कली कंप्लीट ज्वाइंट हो चुका है। अब इसके छोटी वाली कली के ऊपर हमें बड़ी वाली कली को रखकर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। ये मेरा पांचवी कली ज्वाइंट हो रहा है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर देना है। अब इसके ऊपर छोटी वाली कली को रखकर सिलाई लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है, ये पूरा छह कली ज्वाइंट हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से हम आपको खोल के दिखा देते हैं। 1 2 3 4 5। अब एक ज्वाइंट करेंगे petticoat को तो छह कली टोटल हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए एक तरफ से यहाँ पर डबल फोल्ड करके अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है।
ये देख लीजिए इस तरीके से। तो एक तरफ से ज्वाइंट हो, एक तरफ से सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। सेम इसी तरीके से हमें इस तरफ भी पहले डबल फोल्ड करके अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर भी सिलाई लग चुका है दोनों तरफ से। ये देख लीजिए एक यहाँ पर भी हो चुका है और एक यहाँ पर भी हो चुका है। तो उल्टी तरफ रख लेना है petticoat को और इसके ऊपर अच्छी तरीके से कमर बेल्ट को रखकर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। बड़ी वाली कली में प्लेट्स लगा लेना है फ्रेंड्स और छोटी वाली कली में नहीं लगाना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो देख लीजिए इसमें भी प्लेट्स लगा चुके हैं। आपको लास्ट वाला प्लेट्स ऐसा लगाना है कि आपकी कमर बेल्ट बराबर आ जाए। तो यहाँ पर देख लीजिए हमारा बराबर आ चुका है और यहाँ पर कमर बेल्ट पर हम सिलाई लगा चुके हैं। अब इसे हमें सीधा तरफ रख लेना है petticoat को और यहाँ ऊपर की तरफ से आधा इंच फोल्ड करके और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है इसके ऊपर कमर बेल्ट की। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर देना है। सेम इसी तरीके से एक और सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स, इससे दिखने में खूबसूरत लगेगा और इससे मजबूती रहेगी इस सिलाई से। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, कमर बेल्ट एकदम कंप्लीट तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है अच्छी तरीके से सेट करके, दोनों पार्ट को रखकर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए ज्वाइंट हो चुका है, धागे को कटिंग कर देना है और यहाँ पर हम सीधा करके फोल्ड कर लिए हैं। अब यहाँ से हम आपको नाप के दिखाते हैं कि हमारा लंबाई कितना है। तो यहाँ पर हमें साढ़े, यहाँ पर हमें इकतीस इंच पे निशान लगा लेना है और यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है और इसमें से भी ढाई इंच हमें मिलेगा नीचे की तरफ से झलरी जो हम बैठाएंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पहले ज्वाइंट कर लेना है। तो इस तरीके से हम ज्वाइंट कर लेंगे और धागे को कटिंग कर देंगे। अब यहाँ से हमें डबल फोल्ड करते हुए अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो सेम इसी तरीके से पूरे हमें लंबाई पे सिलाई लगा लेना है।
तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से सिलाई लग चुका है। और यहाँ पर हमें इस तरीके से रख लेना है petticoat के घेरे पे, ये जो हम सिलाई लगाए हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके रख लेना है। और यहाँ पर दो दो इंच पे हमें छोटे छोटे प्लेट्स लगा लेना है फ्रेंड्स। ये देख लीजिए 2 या 2.5 इंच पे आप लगा सकते हैं, आपके पास जितना कपड़ा रहे उसके हिसाब से आप लगा सकते हैं ये प्लेट्स। तो यहाँ पर देख लीजिए ज्यादा कपड़ा नहीं है तो हम 2 या 2.5 इंच पे लगा रहे हैं फ्रेंड्स। तो सेम इसी तरीके से पूरे घेरे पे लगा लेना है छोटे छोटे प्लेट्स। और यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है, एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देना है और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ से हमें पहले बगले से सिलाई निकाल देना है और यहाँ पर हम ज्वाइंट कर लेंगे। धागे को कटिंग कर देना है और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके फिर से सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से प्लेट्स लगा लेना है आपको और यहाँ से एक और लगा लेना है। तो यहाँ पर एडजस्ट हो चुका है फ्रेंड्स। और यहाँ पूरे घेरे पे हम इस तरीके से झलरी बैठा चुके हैं। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। जो नीचे हम कपड़ा सिलाई मार्जिन है उसे अंदर की तरफ रखते हुए अच्छी तरीके से सेट करके यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। इससे आपका झलरी का लुक बहुत अच्छा दिखेगा। ये देख लीजिए इस तरीके से, जैसे रेडीमेड में आप रेडीमेड लेकर और इस petticoat को लेकर जैसे आप रख के देखेंगे तो एक बराबर आएगा। तो सेम इसी तरीके से हम आपको रेडीमेड जैसा petticoat बना दिए हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख लीजिए पूरी झालर बैठा चुके हैं, लग चुका है। यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से आ चुका है। तो यहाँ पर देख लीजिए हम डोरी के लिए कपड़ा ले लिए हैं और इसमें कपड़ा कम था तो यहाँ पर हम ज्वाइंट कर रहे हैं। 2 पीस कटिंग किए थे जो यहाँ पर ज्वाइंट हो चुका है। अब दोनों तरफ से आधा आधा इंच फोल्ड कर लेना है, बीच में एक और फोल्ड करके अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर डोरी कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.